बॉलीवुड के दमदार एक्टर सलमान खान और katrinakaif की spy thriller film tiger 3 को रिलीज हुए अब चार दिन हो चुके हैं, जिसको फैंस से खूब प्यार मिल रहा है। फिल्म ने तीन दिन बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई की, लेकिन चौथे दिन इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड मैच की वजह से इसके कलेक्शन में कुछ कमी आती नजर आई है। तो चलिए जानते हैं कि फिल्म ने अब तक कितने करोड़ रुपए की कमाई कर पाई है। सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 ने पहले दिन 44.5 करोड़ रुपए के साथ शानदार ओपनिंग की थी, लेकिन चौथे दिन ही इस आंकड़ों में कमी आती दिखाई दी। एक रिपोर्ट के अनुसार फिल्म ने रिलीज के चौथे दिन यानी बीते बुधवार को सिर्फ चौदह दशमलव अट्ठासी करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है, जो कि थोड़ा निराश कर देने वाला है। वहीं इस कलेक्शन के बाद फिल्म का टोटल कलेक्शन एक सौ बासठ दशमलव अड़तीस करोड़ हो गया है। बता दें कि सलमान खान की फिल्म मोस्ट अवेटेड सीक्वल्स में से एक थी। फिल्म ने पहले दिन चौवालीस दशमलव पाँच करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था, तो वहीं दूसरे दिन फिल्म के आंकड़े बढ़कर उनसठ करोड़ रुपए हो गए। तीसरे दिन फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर शानदार प्रदर्शन करते हुए करीब चौवालीस करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। बता दें कि फिल्म ने दो दिन में ही सौ करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया था। सलमान खान और katrinakaif starrer Tiger 3 YRF spy universe की पांचवीं फिल्म है और टाइगर फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म है। फिल्म में इस बार इन दोनों स्टार्स के अलावा इमरान हाशमी भी नजर आ रहे हैं, जो फिल्म में विलेन का रोल निभा रहे हैं। तीनों की तिकड़ी फैंस को काफी ज्यादा पसंद भी आ रही है। एक बार फिर से बता दें कि सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 ने बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कमाई की है। फिल्म ने पहले दिन 44 करोड़ से ज्यादा की ओपनिंग कर गदर 2 के रिकॉर्ड को तोड़ा, तो वहीं दूसरे दिन टाइगर 3 ने चौवन करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर शाहरुख खान की फिल्म जवान का बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड तोड़ा है। ऐसे में अब टाइगर 3 के तीसरे दिन का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन सामने आ गया है। तीसरे दिन सलमान खान की फिल्म के कलेक्शन में भारी गिरावट देखने को मिली है। टाइगर 3 ने अपने पहले दिन 20 से 25 करोड़ रुपए तक की कमाई की है। हालांकि ये आंकड़ा अभी अनुमानित है, सही आंकड़े आना बाकी है। दिवाली के मौके पर सलमान खान ने फैंस को टाइगर 3 का बड़ा सरप्राइज दिया। फिल्म का शो सुबह 6 बजे से ही शुरू हो गया था और हाउसफुल रहा, लेकिन फिल्म ने दूसरे दिन उम्मीद से कम कमाई की है। इस हिसाब से देखा जाए तो अभी तक टाइगर 3 ने इंडिया में दो दिन में 100 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली है। आपको बता दें कि टाइगर 3 सलमान खान की फिल्म टाइगर जिंदा है की तीसरी सीक्वल है। इस फिल्म के डायरेक्टर मनीष शर्मा हैं। ये वाईआरएफ स्पाई यूनिवर्स की पांचवी फिल्म है, जिसका बजट 300 करोड़ से अधिक बताया जा रहा है। फिल्म में इमरान हाशमी निगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टाइगर 3 को 5 भाषाओं में सिनेमा घरों में रिलीज किया गया था। बीते दिनों फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था, जिसे खूब पसंद किया गया था।